हेलो दोस्तो, अप स्ट्टीयो में आप का स्वाघत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Android Studio में टेक्स्ट व्यू का फॉन्ट आप कैसे चेज़ कर सकते हैं? टेक्स्ट व्यू का फॉन्ट चेंज करना बहुत ही एक इजी प्रोसेस है तो चलिए आपको Android Studio में मैं दिखाता हूँ हम लोग कैसे font change कर सकते है text view का ओ भी easiest तरीके से मैं पहले से एक project open करके रखा हूँ और जिसमें मैं एक linear layout लिया हूँ और देखे मैं past text view लिया हूँ और इसका orientation मैं vertical किया हूँ past text view आप देख रहे हैं चलिए मैं पहले आपको Abala application को install करके दिखाता हूँ तो आप देख पाएंगे के text view कैसा है और बात में हम लोग क्या करेंगे इसका font change करेंगे तो इसको हम लोग run कर लेते हैं और install करके देखते हैं device में इसका font अब भी क्या इसा है और बात में हम लोग इसको change करके देखेंगे देखेंगे यह बाला application install हो गया है और आप देख सकते हैं यह सबका जो font है वो सब सेम है तो आप यह क्या करेंगे सबका हम लोग अलग-अलग font यूज करेंगे तो चलिए वो देख लेते हैं आपको simply जाना है यहां पर आप देख सकते है यह एक है design और एक है text udah design में जाने के बात यहां पर पहले जो text में और आप यहां से भी select कर सकते हैं आप यहां से भी select कर सकते हैए ठीक है मैं पहले बाला को सिलेट कर लेता हूं और यह देखिए यहां पर एक सार्च का आईकॉन दिखा रहा है इसमें क्लिक किजिएगा और इसमें सार्च कीजिएगा आपके सामने यहां पर एक चोटा सा ड्रॉप डाउन टाइप का एक जो आईकॉन दिखा इस पर क्लिक किजिएगा यह देखिए बहुत सारा फॉंट आगया है अभी सार्च के सारे नहीं आए आपको ए मोर फॉंट इसमें क्लिक करना पड़ेगा क्लिक कर लिजेगा आभी दे आपको पसंद है आप सिर्फ कर लीजिएगा इसमें इसलेक कर लेता हूं और देखिए मेरे टेक्स्ट व्यूज हो गया इसे करते हैं यहाँ पर जायेगा सेकिंड ब्ला यहाँ पर सिलेक कीजिएगा और मोर फॉंट अभी मैं ले लेता हूं यह बाला का कर देता हूं अभी यहां पर क्लिक करता हूँ और मोर फॉंट में क्लिक करता हूँ अभी मैं यह वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ अब देखिए इसका भी फॉंट चेंज हो गया और पांच नमबर पर जाते हैं और इससे क्लिक करते हैं और मोर फॉंट में ने देखे चेंज हो गया मैं इसको आपको इंस्टार रान करकर दिखाता हूँ झाल झाल